Hello friends, welcome to my Studyfit channel. दोस्तों, badminton के रूल्स, मेजरमेंट्स, अंतर्राष्ट्रीय संगठन, cup and trophy से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, यह इसका चौथा पार्ट है। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी, एक भी क्वेश्चन मिस मत कीजिएगा, वीडियो को शुरू से लास्ट देख-, देखिएगा। एंड दोस्तों, यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। एंड प्रीवियस ईयर MCQs क्वेश्चन भी 100 से ज़्यादा बनाए गए हैं एंड चैप्टर वाइज MCQs का प्रैक्टिस भी कराए गए हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। जैसा कि दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1 है कि badminton की शटलकॉक के में पंखों की संख्या कितनी होती है? तो कितनी होती है? 14 से 16 होती है। तो यहाँ पे 16 अधिकतम वाला आपका राइट माना जाएगा। ठीक है, ये जो पंख होते हैं शटलकॉक में ये बत्तख से प्राप्त किए जाते हैं, विशेषकर शीत क्षेत्रों के बत्तखों से प्राप्त सर्वोत्तम माने जाते हैं क्योंकि ये अधिक मोटाई वाले होते हैं। नेक्स्ट है शटलकॉक का कुल वजन कितना होता है? तो इसका वजन जो है 4.75 से 5.50 ग्राम होता है। एंड इसमें पंखों की संख्या 16 होती है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि युगल स्पर्धा के लिए किसी badminton कोर्ट का आकार क्या होता है? तो युगल के लिए कितना होता है? 44 गुणे बीस फीट लंबाई और चौड़ाई होता है। ठीक है, 44 फीट लंबा एंड 20 फीट चौड़ा। वही एकल के लिए पूछेगा दोस्तों 44 गुणे सत्रह फीट हो जाएगा लंबाई एंड चौड़ाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि badminton खेल में कौन सा नियम लागू है? तो इसमें आपका लागू है डबल्स मैच में टीम एक सर्विस करती है, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन है डबल्स मैच में टीम एक सर्विस करती है एंड डबल्स मैच में टीम दो सर्विस करती है और मैच प्रारंभ में बाएँ कोर्ट से सर्विस करती है एंड विषम संख्या होने पर दाएँ कोर्ट से सर्विस करती है। ये आपका ऑप्शन है, बट यहाँ पे आंसर सही होगा डबल्स मैच में टीम एक सर्विस करती है। नेक्स्ट है दोस्तों, badminton में the French short service test किस क्षमता को मापता है? तो सर्विस की यह निजी क्षमता को मापता है, यानी लो क्षमता को। नेक्स्ट है गोपीचंद किस खेल से संबंधित है? जैसा कि आप सबको पता है पुलेला गोपीचंद को आप सभी लोग जानते हैं, जो पीवी सिंधु को कोच भी हैं, वॉलीबॉल, अ, badminton से रिलेटेड है। एंड ये 2000-2001 में इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न एंड 2009 में द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
एंड दोस्तों दो सर्वप्रथम badminton में अर्जुन पुरस्कार मिला था नंदू नाटेकर को दो उन्नीस सौ इकसठ में। एंड महिलाओं में मीना शाह को उन्नीस सौ बासठ में। एंड badminton में सर्वप्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार मिला था एस एम आरिफ को। एंड 2020 में गौरव खन्ना को पैरा badminton में द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है badminton के एकल मैच में दोनों खिलाड़ियों का अंक अगर उनतीस बराबर रहे तो क्या निर्णय होगा? यानी दोनों खिलाड़ियों का अंक उनतीस उनतीस है तो क्या होगा? तो यहाँ पे हो जाएगा प्रथम तीस अंक प्राप्त करने वाला विजयी होगा, यानी उनतीस है तो जो ही पहले तीस अंक प्राप्त कर लेगा वही विजयी होगा। यानी कि दोस्तों दोस्तों यदि स्कोर उनतीस अंकों का बराबर बराबर हो जाता है तो जो खिलाड़ी होता है पहले तीस अंक जो बना लेगा वो विजयी हो जाएगा। अंकों की गणना यानी स्कोरिंग यहाँ पे नए अंक गणना नियमों के अनुसार रैली जीतने वाला खिलाड़ी अंक प्राप्त करता है, चाहे वह सर्विस करने वाला हो अथवा विपक्षी। badminton स्पर्धा में एक सेट 21 अंकों का होता है। एक खिलाड़ी अथवा जोड़ी जो पहले 21 अंक बना ले उस सेट में विजयी माना जाएगा। इसी तरह जब खेल में यदि स्कोर 20 अंकों पर बराबर हो जाता है तो जो खिलाड़ी अथवा जोड़ी पहले दो अंक की बढ़त यानी कि अर्थात 22 अंक बना ले वह उस सेट में विजय प्राप्त कर लेता है। नेक्स्ट है badminton में एकल मैच में दोनों खिलाड़ियों का अंक 20 बराबर होने पर कितने अंक प्राप्त करने वाला खिलाड़ी विजयी होगा? तो दोस्तों 20 अंक है दोनों का, तो जो 22 अंक यानी दो अंक की बढ़त के साथ अंक प्राप्त करेगा वही विजयी होगा। तो 20 अंक बराबर है दोनों का, तो 22 अंक जो पहले बना लेगा वो आपका विजयी होगा। नेक्स्ट है कि badminton रैकेट की लंबाई कितनी होती है? तो यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा 680 एम एम। 680 एम एम का मतलब अड़सठ सेंटीमीटर, और इसकी चौड़ाई होती है, लंबाई तो कितना हो गया 680 एम एम यानी 27 इंच यानी कि अड़सठ एम एम। चौड़ाई होती है 230 एम एम यानी कि 23 सेंटीमीटर। ठीक है, नेक्स्ट है एंड दोस्तों जो badminton है, अंतर्राष्ट्रीय badminton संघ की स्थापना उन्नीस सौ चौंतीस में हुआ एंड badminton को उन्नीस सौ बानवे बार्सिलोना स्पेन में ओलंपिक में शामिल किया गया एंड उन्नीस सौ बासठ जकार्ता इंडोनेशिया में एशियाई खेलों में शामिल किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कि badminton नेट की ऊंचाई होती है तो कितना होता है? पांच फीट एक इंच। कितना होता है? पांच फीट एक इंच, यानी 1.55 मीटर। दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है कि नेट की ऊंचाई में दो प्रश्न पूछता है कि उसके किनारों पर कितना ऊंचाई होता है, तो कितना होता है? पांच फीट एक इंच, यानी एक दशमलव पांच पांच मीटर। और बीच में बोलेगा मध्य में तो कितना होगा? एक दशमलव पांच दो चार मीटर, यानी कि पांच फीट होता है। ठीक है, एंड जो badminton नेट की लंबाई होती है वो होती है बीस फीट और चौड़ाई कितनी होती है? ढाई फीट, यानी छिहत्तर सेंटीमीटर। नेक्स्ट है श्रीकांत बख्शी जुड़े हुए हैं, तो किससे जुड़े हुए हैं? badminton से। नेक्स्ट है मीना शाह किस खेल से संबंधित है, तो यह किससे रिलेटेड है? badminton से। मीना शाह भारत की राष्ट्रीय badminton चैंपियन थी। इन्हें उन्नीस सौ बासठ में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इनकी मृत्यु 10 मार्च 2015 को हुई। नेक्स्ट है दीपांकर भट्टाचार्य किस खेल से संबंधित हैं? यह है आपके badminton से। ये मूल रूप से गुवाहाटी असम के निवासी हैं। नेक्स्ट है प्रकाश पादुकोण किस खेल से रिलेटेड हैं? तो ये हैं आपके badminton के। और 1980 में ऑल इंग्लैंड चैंपियनशिप का खिताब जीतकर यह कारनामा करने वाले यह प्रथम भारतीय बने और उन्नीस सौ बयासी में पद्मश्री पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि वह कौन सा प्रथम भारतीय खिलाड़ी है जिसने ऑल इंग्लैंड badminton प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त किया? तो कौन था? प्रकाश पादुकोण। यानी कि ऑल इंग्लैंड badminton प्रतियोगिता जीतने वाला प्रथम भारतीय खिलाड़ी कौन है? तो प्रकाश पादुकोण। नेक्स्ट है कौन सा कप महिला badminton विश्व कप प्रतियोगिता में प्रदान किया जाता है? तो कौन सा? तो उबेर कप। महिला के लिए कौन है? उबेर कप, जिसे महिलाओं की विश्व टीम प्रतियोगिताएं भी कहा जाता है। एक अंतर्राष्ट्रीय badminton प्रतियोगिता है उबेर कप, जिसमें विभिन्न देशों की राष्ट्रीय महिला badminton टीमें हिस्सा लेती हैं। पहली बार इसका आयोजन उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में हुआ एंड वर्ष उन्नीस सौ चौरासी से यह प्रत्येक दो वर्षों के अंतराल पर होने लगी। पहले चार वर्षों के अंतराल पर होता था। इस प्रतियोगिता का नाम पूर्व ब्रिटिश महिला badminton खिलाड़ी बेट्टी उबेर के नाम पर पड़ा था। नेक्स्ट थॉमस कप का संबंध है, तो थॉमस कप का संबंध है badminton से और badminton पुरुष से संबंध है। ठीक है, उबेर कप का महिला से एंड थॉमस कप का badminton से। जैसा कि थॉमस कप का संबंध है पुरुष badminton से और उबेर कप का संबंध है महिला badminton से।
अन्य कप एंड ट्रॉफियां हैं आपके Thomas cup, Narang cup, Yonex cup, Amrit Diwan cup, Agarwal cup, Asia cup, Chadha cup, Ibrahim Rahmatullah cup, challenger cup आदि है। एंड uh, कुछ खिलाड़ी हैं जैसे कि नंदू नाटेकर, दिनेश खन्ना, सैयद मोदी, मीना शाह, प्रकाश पादुकोण, पी पुलेला गोपीचंद, मधुमिता बिष्ट, अपर्णा पोपट, साइना नेहवाल, ज्वाला गट्टा एंड पीवी सिंधु आदि badminton के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट दोस्तों, अमृत दीवान कप संबंधित है, किससे रिलेटेड है? तो badminton से। नेक्स्ट उबेर कप किस खेल से संबंधित है? ये तो आप जान ही गए उबेर कप किससे संबंधित है, तो बाली badminton, महिला badminton से। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ब्लैक कार्ड निम्न में से किस खेल का विनियामक विकल्प है? तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है B N C, C N E, B N D, A N D. तो यहाँ पे कौन सा है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, तलवारबाजी, बी एन ई यानी कि तलवारबाजी, फेंसिंग जिसे कहा जाता है, एंड badminton में। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। badminton से रिलेटेड सभी क्वेश्चंस, मुख्य मुख्य क्वेश्चंस आपके हो गए। और इसी तरह जितने भी अभी खेल बचे हुए हैं उन सबके मेजरमेंट्स, रूल्स एंड अंतर्राष्ट्रीय संगठन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सीरीज चलता रहेगा जब तक वो समाप्त नहीं होगा। तो बने रहिए मेरे चैनल पे। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा कमेंट में बताइए, जो भी गलती होगा वो भी कमेंट में बताइए। एंड डेली बेसिस से बने रहिए बेहतरीन तैयारी के लिए। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया कीजिए दोस्तों। और फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।